Hello everyone, welcome back to literature people. मैं मधु पांडे। आज हम लोग देखने वाले हैं a room of one's own by Virginia Woolf. Virginia Woolf का बर्थ हुआ था 25 जनवरी 1882 को लंदन यूनाइटेड किंगडम में। इनकी डेथ हुई थी 28 मार्च 1941 को यूनाइटेड किंगडम में। Virginia Woolf ये इंग्लिश टीचर थी। ये ट्वेंटियथ सेंचुरी की वन ऑफ द मॉडर्निस्ट जानी जाती हैं। A room of one's own ये ऐसे है Virginia Woolf का, जो कि पहली बार पब्लिश हुआ था सितंबर 1929 को। ये वर्क बेस्ड है वुल्फ के दो लेक्चर्स पे, जो कि इन्होंने डिलीवर किया था 1928 को न्यू हैम कॉलेज में और ग्रिटन कॉलेज में। ये वुमेंस कॉलेज से यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज में। ऐसे में वुल्फ ने मेटाफर्स यूज़ किए हैं जो सोशल इनजस्टिस थे वुमेन को लेकर उस पर। इस बुक में छः चैप्टर हैं, तो हम लोग चैप्टर वन से शुरू करते हैं। चैप्टर वन, इसमें ऐसा चैप्टर का नाम नहीं है, चैप्टर वन में क्या क्या है वो बताती हूँ मैं। ये ऐसे बेस्ड है दो पेपर पे जो कि पढ़े गए थे न्यू हैम और ग्रिटन कॉलेज में। ठीक है, ये दोनों वुमेंस कॉलेज हैं। वुल्फ को असाइन किया गया था वुमेन और फिक्शन के बारे में बोलने के लिए, मतलब वुमेन एज फिक्शन राइटर। कई सारी चीज़ें मैटर करती हैं लिखने के लिए, फिक्शन लिखने के लिए, पर सबसे ज़्यादा वुल्फ के अकॉर्डिंग वुमेन के लिए as an fiction writer fiction लिखने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है? कुछ पैसे और उसका खुद का पर्सनल रूम, उसका पर्सनल स्पेस होना चाहिए उसके लिए फिक्शन लिखने के लिए। In order to write fiction women should have personal space and some money. क्यों ज़रूरी है और सोसाइटी वुमेन राइटर को कैसे ट्रीट करती है, ये सब बताने के लिए वुल्फ ने कुछ फिक्शनल कैरेक्टर बना लिए हैं, जैसे मैरी बीटन, मैरी सेटन या Mary Carmichael. Mary Beaton river के पास बैठी हैं, जो कि ऑक्सीब्रिज यूनिवर्सिटी के पास है। ऑक्सीब्रिज ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज या दोनों का कंबाइंड फिक्शनल यूनिवर्सिटी कह सकते हैं, क्योंकि वही सबसे ज़्यादा फेमस यूनिवर्सिटी थी उस टाइम पे, ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज। वो किसी आइडिया के बारे में सोच रही हैं मैरी बीटन, नदी के किनारे बैठ के। ठीक है, वो अपने आइडिया को लेके काफ़ी एक्साइटेड होती है और वो घास पे चलना शुरू कर देती है। तो कोई यूनिवर्सिटी का आदमी आके बोलता है कि यहाँ पे, वो आके बोलता है कि इस घास पे चलना मना है, ये घास सिर्फ यूनिवर्सिटी के फेलोज़ और स्कॉलर्स के लिए है। इन सब चीज़ों में वो अपने आइडिया को भूल जाती हैं। फिर वो लाइब्रेरी जाने का सोचती हैं, पर वो जा नहीं पाती। वहाँ पर एक आदमी बोलता है कि यहाँ पे लेडीज़ को अलाउ नहीं है, लेडीज़ का आना यहाँ पे मना है।
फिर वो लंच करने का सोचती हैं। उनको खाना काफ़ी अच्छा लगता है। खाने के बाद वो बिना पूछ की कैट को देखती हैं। वो कुछ एक मेटाफर जैसा बन जाता है, जैसे world after the first world war, मतलब जो दुनिया है वर्ल्ड वार के बाद की कैसी है, समथिंग सीम्स लैकिंग, कुछ तो मिसिंग है। वर्ल्ड वॉर के पहले मैन और वुमेन टाइसन और रोजेटी की poetry हम करते थे, गुनगुनाते थे, ऐसा कुछ। मतलब अब उनके हिसाब से काफ़ी दुनिया चेंज टाइप हो गई है। बाद में फिर मैरी ऑल वुमेंस कॉलेज में डिनर करती हैं। वहाँ का खाना इनको बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। वहाँ पे खाना खाने के बाद ये सोचती हैं कि मैन और वुमेन के कॉलेज में कितना डिफरेंस है। जो मैन के कॉलेज का खाना था वो काफ़ी अच्छा था और जो वुमेन के कॉलेज का खाना है वो किसी लायक नहीं है। और वो ये भी सोचती हैं कि जो वुमेन के कॉलेज के जो फाउंडर हैं उनके लिए जो पैसे इकट्ठा करना कितना मुश्किल होता है। वहीं जो, जो मेन के कॉलेज के जो स्पॉन्सर्स हैं वो काफ़ी हाई पोजीशन से आते हैं, वो आराम से पैसे इकट्ठा हो जाते हैं उस चीज़ के लिए। चैप्टर टू, मैरी बीटन जो अभी मैरी बीटन बाहर गई थी, फिर वो आ गई लंदन। लंदन में एक लाइब्रेरी में गई हैं, जो वुल्फ ने कुछ फिक्शनल कैरेक्टर बना लिए हैं अपनी कहानी सुनाने के लिए। मैरी बीटन उसमें से एक है। ऐसे और भी कई फिक्शनल कैरेक्टर बना रखे हैं। तो जो मैरी बीटन है वो लंदन की एक लाइब्रेरी में जाती हैं। वहाँ पे वो कई सारी बुक्स देखती हैं। उसमें से काफ़ी सारी बुक्स ऐसी हैं जो वुमेन के बारे में है और मैन ने लिखी है। पर आश्चर्यजनक बात यह है कि ऐसी बुक्स बहुत कम है जो मैन, मैन के बारे में हो और जो वुमेन ने लिखी हो। तो वो रियलाइज़ करते हैं कि जो बुक्स हैं वो वर्थलेस है, वो इमोशन में आके बुक लिखी गई हैं, ना कि ट्रुथ पे लिखी गई हैं। अभी जैसे सपोज़ किसी के साथ गलत हो गया, किसी आदमी के साथ गलत हुआ, किसी वुमेन ने गलत किया, तो वो ऐसी वुमेंस के बारे में लिखने लगेगा कि जैसे वुमेंस वर्थलेस हैं, मतलब अनट्रस्टवर्दी हैं, वैसा वैसा। मैरी अपने आप को पैसों के मामले में लकी समझती है। क्यों? क्योंकि उसकी जो एक आंट थी उन्होंने उसके लिए कुछ पैसे प्रॉपर्टी छोड़ रखी है, इस वजह से वो अपना आराम से लिख सकती हैं। और सबसे बड़ी बात है कि इन सब चीज़ों के लिए उसको किसी मैन पे डिपेंड नहीं होना पड़ेगा। ओके, तो चैप्टर थ्री, मैरी को अपने क्वेश्चंस का जवाब नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो फिर वो अब हिस्ट्री में, हिस्ट्री की बुक ओपन कर लेती हैं। वो वुमेन की लाइफ के बारे में देखना चाहती हैं कि एलिजाबेथन टाइम में, एलिजाबेथन एरा में वुमेन की लाइफ कैसी थी। वो ये देखती हैं कि जो वुमेन ऑथर हैं वो बहुत कम है और वहीं हर दूसरा आदमी कुछ ना कुछ अच्छे सोनेट्स लिख रहा है। अब जो पोइट्स है वो ज़्यादातर मेन थे ना जिन्होंने सोनेट्स वगैरह लिखा था। अभी हम लोग जो poetry पढ़ते हैं उसमें मोस्ट ऑफ द मेन होते हैं, जो बहुत कम ऐसा होता है जो वुमेंस ने लिखे होते हैं। और वो ये भी देखती हैं कि हिस्ट्री में जो डिपिक्शन है वुमेन का कैसा है, मतलब वुमेन इलिटरेट हैं, उनके हस्बैंड उनको मारते पीटते हैं, और वहीं ये सब चीज़ें कैरेक्टर को जो बुक में दिखाए गए हैं वो मैनली दिखाए गए हैं, अच्छा कैरेक्टर दिखाया। तो फिर वो ये सब सोचने के बाद अपने वो ओरिजिनल क्वेश्चन पे वापस आ जाती हैं कि एलिजाबेथन एरा में ये जो वुमेन राइटर कम क्यों हैं। फिर वो ये सब चीज़ें सोचती हैं और एक फिक्शनल स्टोरी ही बना लेती हैं कि अभी जैसे विलियम शेक्सपियर थे, उनको तो कौन नहीं जानता।
अगर सपोज़ उनकी कोई बहन होती और उस बहन का नाम इन्होंने दे दिया है जूडिथ, अगर वो होती तो वो अगर उतनी ही टैलेंटेड होती तो क्या वो बाहर जाके लैटिन और हिस्ट्री ऑफ जो भी है, जो भी उन्होंने चीज़ें पढ़ी, क्या वो पढ़ पाती? वो नहीं पढ़ पाती, उसको घर पे रहना पड़ता। और वो ऐसा इमेजिन करती हैं कि वो घर से भाग जाती है, जूडिथ घर से भाग जाती है क्योंकि उसको वो एक आदमी से शादी नहीं करना था, इसलिए वो घर से भाग जाती है। और वो घर से भाग के उसको स्टेज वगैरह पे काम करना होता है, बट वो ऐसा कर नहीं पाती, वो प्रेग्नेंट हो जाती है और वो सुसाइड कर लेती है। इसका जो एंड बहुत ख़राब दिखा है, इसके वजह से ये ये बताना चाहती कि वुमेंस की कंडीशन क्या थी उस एरा में, वो ये चीज़ बताना चाहती हैं। फिर आता है चैप्टर फोर। इसमें वो एफ्रा बैन के बारे में बताती हैं। ये फर्स्ट वुमेन थी जिन्होंने राइटिंग के थ्रू पैसे कमाए, मतलब बहुत लग्जरियस लाइफ नहीं थी, बट इन्होंने एज एन राइटिंग पैसे कमाना शुरू किए। इनकी भी लाइफ बहुत हार्डशिप भरी थी। फिर वो यही बताती है कि जो भी वुमेन राइटर ने जो वर्क लिखे हैं वो नॉवल लिखे हैं, मोस्टली नॉवल लिखे हैं। जैसे अभी जेन ऑस्टन की बात कर लें, इनकी जो बुक्स हैं वो एपिक हैं, बट वो उनका जो एरिया रहता है बुक्स का वो लिमिटेड है। अभी जैसे हम लोग प्राइड एंड प्रेजुडिस देख लें, वो भी तो एक कहते हैं ना कि जैसे होमली नॉवल ही है कि एक घर, दूसरा घर, तीसरा घर, बस घर घर की बातें हैं, उसमें कुछ अलग से नहीं। बुक बहुत अच्छी है, उसमें कोई भी दो राय नहीं है। तो वो ये कहती हैं कि अगर जेन ऑस्टन के पास लाइफ को एक्सपीरियंस करने का और ऑप्शन होता, मतलब वो बाहर जाती, दूसरी चीज़ों को एक्सपीरियंस करती जैसे जो मेन करते हैं, तो उनका जो राइटिंग होती वो और भी अलग लेवल पे होती। चैप्टर फाइव। अब मैरी ऐसे बुक की तरफ टर्न होती है जो उस टाइम पे प्रेजेंट में, उस टाइम पे प्रेजेंट में वुमेन ऑथर्स ने लिखी थी। वुमेन ऑथर्स अब सिर्फ नॉवल नहीं लिख रही हैं, वो हिस्ट्रीज भी लिख रही हैं और आर्कियोलॉजिकल वर्क भी लिख रही हैं। अब वो एक और कहानी बना रही हैं कि वो फिक्शनल बुक है, उसका नाम है लाइफ्स एडवेंचर। इसको लिखा है मैरी कारमाइकल ने। ये भी फिक्शनल कैरेक्टर, मतलब इसमें सब कुछ फिक्शनल ही हो रहा है, कुछ भी असली नहीं, सब वो इमेजिन करती जा रही हैं और नए नए कैरेक्टर बनाती जा रही हैं और लिखती जा रही हैं, ऐसा है। अब वो बुक उन्होंने उठाई, मैरी बीटन ने उठाई। वो मैरी बीटन को बुक थोड़ी अलग लग रही है, थोड़ी वियर्ड लग रही है। वो बताना चाहती है कि बुक में कुछ ऐसा है, अलग है कुछ, वो बताना चाहती है रीडर्स को, पर वो उससे पहले ये पता करना चाहती है कोई मैन तो ये बात नहीं सुन रहा है। तो ये देखते हैं कोई मैन तो नहीं है। फिर वो ये भी देखती हैं कि सर चार्ल्स ब्रायन ये कहीं पर्दे के पीछे छुपे तो नहीं है, ये बातें तो नहीं सुन रहे इनकी। फिर वो रिवील करती हैं दो फीमेल कैरेक्टर्स के बारे में जो कि एक दूसरे को पसंद करती हैं, मतलब वैसा पसंद नहीं but as an friendly terms में पसंद, किसी को एक दूसरे के लिए जेलसी ना हो वो वाला पसंद। क्योंकि मोस्टली दिखाया गया है कि एक वुमेन दूसरे वुमेन से जेलस होती है, हिट करती है या फिर ज़्यादा कोई ध्यान भी नहीं देती, ऐसा मतलब कैसे ज़्यादा अच्छा सा रिलेशनशिप नहीं दिखाते वुमेन्स के बीच में। Chapter six, next day Mary Beaton अपने विंडो के बाहर देख रही है लंदन स्ट्रीट्स पे, लंदन की गलियों में।
एक मैन और वुमेन एक टैक्सी में बैठते हैं और टैक्सी वहाँ से चली जाती है। वो जो टैक्सी में बैठने को और जाने में एक फ़्लो है, फिर ट्रैफिक में जो रुक रहे हैं वो एक फ़्लो है। तो वो यही बोलती हैं कि अगर मैन और फीमेल को एक दूसरे से अलग देखने में एफर्ट लगता है, चीज़ों को समझने में एफर्ट लगता है, राइटर का जो दिमाग है उसमें दोनों के पर्सपेक्टिव को समझने की, मेल फीमेल दोनों के पर्सपेक्टिव समझने की क्षमता होनी चाहिए, तभी जो राइटिंग है वो अच्छी होती है कि जब उसमें दोनों पर्सपेक्टिव इन्वॉल्व होते हैं। फिर वो और चीज़ें इमेजिन करती हैं, जैसे कि अब जैसे हम लोग एक्स वाई जेड मान लेते हैं कि एक्स है वाई है ऐसा, अब वो ऐसा मान लेती हैं कि मिस्टर एज बुक है, मतलब मिस्टर ए की बुक है जो कि मैनली है और वो कुछ खास इंटरेस्टिंग भी नहीं है। फिर वो क्रिटिक बी को मानती है कि उन्होंने जो क्रिटिसिज्म दिया है वो फीमेल के साइड को कंसिडर ही नहीं किया। मतलब एक इन्होंने ए मान लिया, एक मैन है जिसने बुक लिखी है जो काफ़ी मैनली है, वो इंटरेस्टिंग नहीं है, और दूसरा आदमी ये मान लिया कि जो क्रिटिक है, जो क्रिटिसिज्म किया है वो फीमेल के पर्सपेक्टिव को ध्यान में रख के नहीं किया है। फाइनली वुल्फ ये जो मैरी का जो कैरेक्टर प्ले है उसको छोड़ देती हैं। फिर वो बोलती हैं कि अभी जो मेरा बुक है, जो मैंने बुक लिखी है, इस पर क्रिटिसिज्म भी हो सकता है, और जो क्रिटिसिज्म होगा उसमें मोस्टली तीन क्वेश्चन आएंगे। पहला क्वेश्चन, वुल्फ ने ये तो क्लियर किया ही नहीं कि कौन बेटर राइटर है, मैन या वुमेन, या फिर कौन जो है एक कोई स्पेसिफिक जानरा में अच्छा है, या अगर वुमेन है तो वो कौन से जानरा में अच्छी है या मैन है तो वो कौन से जानरा में अच्छा है। इसका आंसर वुल्फ देती हैं कि ये बहुत इमेच्योर क्वेश्चन है, ये बहुत इमेच्योर है ऐसा सोचना। दूसरी चीज़ कि मैरी मटेरियलिस्टिक गर्ल है, वो बहुत ज़्यादा वैल्यू देती है मनी को और प्राइवेट रूम को। तो इसका आंसर क्या देती हैं, दैट्स इट, वुल्फ के आंसर देती हैं that's it, intellectual freedom depends on material things, poetry depends on intellectual freedom. तीसरी चीज़, वुमेन लिखे ही क्यों अगर उसे इतनी डिफ़िकल्टी है और वो रिवॉर्डिंग भी नहीं है तो। इस चीज़ के इनके पास कई सारे रिस्पॉन्स है कि उनको अच्छी बुक्स पढ़ने के लिए, अच्छे रीडर्स को अच्छे बुक्स पढ़ने के लिए अच्छे राइटर्स भी चाहिए, और मतलब रिसेंटली उन्होंने कोई अच्छी बुक नहीं पढ़ी, कोई ख़ास बुक उनको नहीं मिली, नहीं आई। और ये ज़्यादा अमाउंट में, अगर ज़्यादा अमाउंट में वुमेंस लिखेंगी, ज़्यादा समय तक लिखेंगी, तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ अच्छा प्रोड्यूस होगा और वो जूडिथ शेक्सपियर के लिए वर्दी होगा। इसकी थीम है women and femininity, literature and writing. ये वीडियो मैं यहीं पे कंप्लीट करती हूँ। जो भी चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब करो और उसके बगल में बेल आइकन रहेगा उसको प्रेस कर दो, तो जब भी मैं नई वीडियो डालूंगी तो उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। जैसा भी लगा है कमेंट करके बताओ, अच्छा लगा है तो लाइक करो, और मैं इंस्टाग्राम की आईडी डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूँगी, कुछ डाउट रहेगा तो डीएम कर सकते हो। Thanks for watching, see you next time, bye.